आप सभी लोगों का welcome करते हैं एक नई वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज हम आए हैं नर्सरी पे और सामने आप देख सकते हैं ये है तुलसी के प्लांट। तो आज हम आपको कुछ जानकारी देंगे तुलसी के प्लांट पे, तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। आप देख सकते हैं ये प्लांट एक मेडिसिन प्लांट है, यानी कि herbalplant है और ये प्लांट की पूजा भी की जाती है, यानी कि वास्तुशास्त्र के हिसाब से इस प्लांट को घर में लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। ये हमारे ग्रंथों में भी लिखा हुआ है कि इस प्लांट को आप अपने घर पे ज़रूर लगाएं और सुबह इसकी पूजा की जाती है, यानी कि आप देख सकते हैं इस प्लांट को जिस जिसने घर में लगा रखा है वो इसकी पूजा ज़रूर करता है और इसके बहुत ही फ़ायदे हैं इस प्लांट को घर में लगाएं। इस प्लांट को अगर आप लगा लेते हैं, अक्सर हमारे घरों में सभी को मौसम जब चेंज होता है तो सर्दी जुकाम हो जाता है, उस समय इसके 1 से 2 पत्ते चाय में डाल के अगर आप सेवन करते हैं तो आपको इन बीमारियों से छुट्टी मिलने वाली है। तो इस प्लांट के इतने सारे फ़ायदे हैं, तो इसे लगाना क्यों ना ज़रूरी है हमारे घर में। तो इसकी कुछ केयर के बारे में भी हम आपको बताएंगे कि ये प्लांट आप कैसे कहाँ से बाय कर सकते हैं और इसके क्या लगाने के तरीके हैं, और एक प्लांट से हम बहुत सारे प्लांट घर पे इसके तैयार कर सकते हैं। अगर हम नर्सरी से इसका एक प्लांट लाते हैं तो घर में बहुत सारे प्लांट तैयार हो जाएंगे। तो इसके जो फ्लावर आते हैं वो फ्लावर आप इसको गमले में डाल दें तो इसके बेबी प्लांट तैयार होते हैं। तो चलिए मैं आपको इनके बेबी प्लांट दिखाता हूँ जो कि फ्लावर के बाद तैयार होते हैं। तो वो देख सकते हैं ये होते हैं बेबी प्लांट। आप अगर एक तुलसी का प्लांट लगाते हैं तो आपको ऐसे ढेर सारे प्लांट मिल जाएंगे। तो आप बहुत सारे तुलसी के प्लांट घर में लगाइए और ये इसकी मेडिसिन बहुत ही काम आती है। तो देख सकते हैं ये सब इस समय बेबी प्लांट हैं और इनकी जो रेंज है यानी कि इनकी प्राइस है वो 10 रुपये है। तो आप नर्सरी पे इस तरह के प्लांट आप बाय कर सकते हैं। 10 रुपये में आपको नर्सरी पे मिल जाएंगे तुलसी के प्लांट। और आपको कहीं कहीं ये पौध जैसे जो होती है सरकारी नर्सरी होती हैं तो वहाँ पे आपको ये प्लांट 5 रुपये भी मिल जाएंगे। और अगर आप एक बार इन प्लांट को लगा लेते हैं तो आपके घर से फिर ये प्लांट कभी भी कम नहीं होने वाले हैं। आप एक प्लांट लगाते हैं तो आपको हज़ारों प्लांट मिल जाएंगे। फिर आप उनको एक एक करके गमले में लगा दें। आप इन प्लांटों को जब भी लगाएं तो मिट्टी के गमले लें और इनको ज़्यादा वाटरिंग ना दें, यानी कि जब घर के सभी लोग इन प्लांट पे जल देते हैं सुबह के समय तो उससे इसकी रूट ओवर वाटरिंग होती है, जिससे रूट सड़ जाती है और प्लांट ख़राब हो जाता है। इसलिए आप इसको थोड़ा सा ही पानी दें। अगर घर में सभी लोग पानी देते हैं सुबह, यानी कि इसको जल चढ़ाते हैं तो थोड़ा पानी दें, उससे इस प्लांट को बचाया जा सकता है।
और अगर इसको बूस्ट करना चाहते हैं यानी कि घना करना चाहते हैं तो आप इसकी पिंचिंग कर दें ऊपर से, तो इस तरह से आपका प्लांट बहुत ही घना हो जाएगा। और जितना प्लांट आपका घना होगा उतनी ज़्यादा फ्लावरिंग होगी, और जितनी ज़्यादा फ्लावरिंग होगी उतने ज़्यादा आपको सीड मिलेंगे, और जितने ज़्यादा सीड मिलेंगे तो उतने ही ज़्यादा आपको पौधे मिलेंगे यानी कि बेबी प्लांट मिलेंगे। तो आज की जानकारी आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे नॉलेजफुल वीडियो लाते रहते हैं। तो आप देख सकते हैं ये सब बेबी प्लांट है और इस समय बरसात का समय है, तो इस समय आपको ये प्लांट नर्सरी पे बहुत ही ईजिली मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। जल्दी हम मिलेंगे आपको एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Happy gardening.